नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Duniyan पे। मैं पूनम आपके साथ। लोकसभा चुनाव 2024 की डेट के ऐलान में कुछ ही दिन बचे हैं। ऐसे में इंडिया और एनडीए गठबंधन दलों की निगाहें बसपा प्रमुख मायावती के फैसले पर टिकी है। हालांकि बसपा प्रमुख मायावती ने 2024 लोकसभा चुनाव अकेले लड़ने का ऐलान कर रखा है। इसको लेकर यूपी कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अजय लल्लू ने मायावती से हाथ जोड़कर अपील की है कि वह लोकतंत्र और संविधान को बचाने के लिए इंडिया गठबंधन के साथ आएं। उन्होंने बसपा प्रमुख को प्रधानमंत्री प्रोजेक्ट किए जाने की बात पर कहा, इंडिया गठबंधन जब चुनाव जीत के आएगा तब इस पर फैसला राजनीतिक दल के प्रमुख नेता करेंगे। फिलहाल अजय लल्लू की अपील के बाद एक बार फिर बसपा प्रमुख और उनके फैसले पर सबकी निगाहें टिक गई हैं। हालांकि कांग्रेस का एक धड़ इस अपील से घबराया हुआ है। ये वो नेता हैं जो बसपा से कांग्रेस में आए हैं। राजनीतिक जानकारों का कहना है कि बसपा से बीते एक दशक से दो दर्जन से ज़्यादा बड़े नेता बीजेपी, समाजवादी पार्टी और कांग्रेस में शामिल हुए हैं। सत्ताधारी पार्टी में जाने के कारण कुछ नेता मलाई काट रहे हैं तो कुछ को प्रमुख पद भी मिल चुका है, लेकिन समाजवादी पार्टी और कांग्रेस का हाथ थामने वाले नेता अभी भी संघर्ष कर रहे हैं। ऐसे में इंडिया गठबंधन में अगर मायावती साथ आती है तो सपा में शामिल नेताओं के लिए भी बड़ी मुश्किलें खड़ी हो जाएंगी। इसी के साथ बने रहे Raaznama Duniyan के साथ। धन्यवाद।